लकड़हारा और सुनहरी कुलहारी की कहानी सालों पहले एक नगर में कुसम नाम का एक लकड़हारा रहता था वो रोज जंगल लकड़ी काटने के लिए जाता और उन्हें बेचकर जो कुछ पैसे मिलते उससे अपने लिए खाना खरीद लेता था उसकी दिनचर्या सालों से ऐसी ही चल रही थी एक दिन लकड़हारी जंगल में बहती एक नदी के बगल में लगे एक पेड़ की तहनियों को काटने के लिए उस पर चड़ा उस पेड़ की लकड़ी काटते काटते उस लकड़हारे की कुलहारी नीचे गिर गई तेजी से लकड़हारा पेड से उत्रा और अपनी कुलहाडी को धुन्दने लगा, उसे लगा था कि नदी के आसपास उसकी कुलहाडी गिरी होगी और धुन्दने पर मिल जाएगी, वास्तव में ऐसा कुछ हुआ नहीं, क्योंकि उसकी कुलहारी पेड से सीधा नीचे नदी म धूड़ता रहा लेकिन जब लकडी नहीं मिली तो उसे लगने लगा कि अब उसकी कुलहारी उसे कभी वापस नहीं मिलेगी इससे वो काफी दुखी हो गया लकड़हारे को पता था कि उसके पास इतने पैसे भी नहीं है कि वो नई कुलहारी खरीच सके अब वो अपनी स्थि पर नदी किनारे बैठे बैठे रोने लगा, लकड़हारे की रोने की आवाज सुनकर वहाँ नदी देवता आ गए। उन्होंने लकड़हारे से पूछा, बेटा, क्या हो गया तुम इतना क्यों रो रहे हो, कुछ खो दिया है क्या तुमने इस नदी में? नदी के देवता के सवाल सुनते ही लकड़हारे ने उन्हें अपनी कुलहारी गिरने की कहानी सुना दी, नदी के देवता ने पूरी बात सुनते ही कुलहारी को ढूंदने में लकड़हारे की मदद करने की बात कही और वहां से चले गए। कुछ देर बाद नदी के देवता नदी से बाहर निकल कर आए और उन्होंने लकड़हारे से कहा कि मैं तुम्हारी कुलहारी लेकर आ गया हूं। नदी के देवता की बाते सुनकर लकड़ारे के चहरे पर मुस्कान आ गई। तभी लकड़ारे ने देखा कि नदी के देवता ने अपने हाथों में सुनरी रंग की कुलहारी ले रखी है। दुखी मन से लकड़ारे ने कहा यह सुनरी रंग की कुलहारी मेरी तो बिलकुल भी नहीं है, यह सोने की कुलहारी जरूर किसी अमीर इनसान की रही होगी, लकड़हारे की बात सुनकर नदी के देवता दोबारा से गायब हो गए, कुछ देर बाद नदी के देवता दोबारा नदी से बाहर निकले, इस बार उनके हातों में चांदी की कुलहारी थी, उस कुलहा दे दीजिएगा मुझे तो अपनी ही कुलहारी ढूननी है इस बार भी लकड़ारे की बात सुनकर नदी के देवता फिर वहां से चले गए पानी में गए भगवान इस बार काफी देर बाद बाहर आए अब देवता को देखते ही लकड़ारे के चहरे पर बड़ी सी मुस्कान उसने नदी के देव से कहा कि इस बार आपके हाथ में लोहे की कुलहारी है और लग रहा है कि ये मेरी ही कुलहारी है ऐसी ही कुलहारी पेट काटते समय मेरे हाथ से नीचे गिर गई थी आप ये कुलहारी मुझे दे दीजिए और दूसरी कुलहारियों को उनके असली मालिक पहुँचा दीजिए। लकड़हारे की इतनी इमानदारी और निश्पाप मन को देखकर नदी के देवता को काफी अच्छा लगा। उन्होंने लकड़हारे से कहा कि तुम्हारे मन में बिल्कुल भी लालच नहीं है। तुम्हारी जगह कोई और होता। तो सोने की कुलहारी जट से ले लेता। लेकिन तुमने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। चांदी की कुलहारी को भी तुमने लेने से इनकार कर दिया। तुम्हें सिर्फ अपनी लोहे की ही कुलहारी चाहिए थी। तुम्हारे इतने पवित्र और सच्चे मन से मैं काफी प्रभावित हूँ। म पहानी से सीख इमानदारी से बड़ी दौलत इस दुन्या में कुछ नहीं है. अच्छे इमान वाले इंसान की चारों तरफ प्रशन सा होती है.